शनिवार को सावनेर में बड़ा विचित्र हादसा सीसीटीवी में कैद हुआ। हादसे के सीसीटीवी फुटेज को देखने से ही हादसे की गंभीरता समझ में आती है।
इस हादसे में कार से कुचला गया युवक काफी गंभीर जख्मी हुआ होगा, यह अंदाजा लगाया जा सकता है। बताया जा रहा है कि यह हादसा सावनेर स्थित दादाजी मंदिर नाग मंदिर के पास में हुआ है। वहां मौजूद लोगों के अनुसार सफेद रंग की ब्रेजा गाड़ी क्रमांक AP thirty nine C S three six four seven से चार युवक लश्करी होटल में आए। चारों काफी नशे में थे। होटल में चारों ने फिर से शराब पी और खाना भी खाया। इसके बाद एक युवक गाड़ी में बैठा, जबकि उसके साथ ही तीन युवक होटल के सामने दादाजी पैलेस पान ठेले के पास लगे सीमेंट चेयर पे बैठ गए। कार चालक ने कार रिवर्स ली। नशे की हालत में गाड़ी रिवर्स ली और सीमेंट चेयर पे बैठे तीनों युवकों पर चढ़ा दी। इस हादसे में दो युवक बच गए, लेकिन एक युवक कार के नीचे कुचल गया। उसके बाद हादसे के दौरान धूल मिट्टी काफी मात्रा में उड़ने लगी। हादसे में बचे युवक ने जख्मी युवक को उठाया। उसी गाड़ी में जख्मी हालत में डालकर चारों nagpur की दिशा में तुरंत निकल गए। चारों nagpur गए या नहीं गए, इसका पता नहीं चल पाया। बताया जा रहा है कि गाड़ी पाटन सावंगी टोल नाके के सीसीटीवी में दिखाई नहीं दी। इससे अंदाजा लगाया जा रहा है कि गाड़ी शायद पांडुना या सोनसर की दिशा में गई हो। इस हादसे का सीसीटीवी फुटेज सावनेर के पुरुषोत्तम सुपरमार्केट में कैद हो गया। ये सीसीटीवी फुटेज काफी वायरल हो गया है। सावनेर पुलिस इस मामले के बारे में जानकारी इकट्ठा कर रही है। कार सावनेर से कहां गई और गंभीर जख्मी जिंदा है या नहीं, यह सवाल लोगों के मन में है। घटना देख रहे लोग घटना होने तक कुछ समझ ही नहीं पाए कि क्या हो रहा है। कुछ लोग तो चाय की चुस्की ले रहे थे और घटना को देख रहे थे। सावनेर के हितेश बंसोर घटनास्थल पहुंचे, लेकिन चारों युवक गाड़ी में बैठकर निकल चुके थे। जख्मी का इलाज करवाना अति आवश्यक है, यह समझकर वो उनके एम्बुलेंस से nagpur की दिशा में गए, लेकिन गाड़ी और चारों युवक दिखाई नहीं दिए। घटना कब घट गई, घटना का आधार सीसीटीवी फुटेज भी सबूत के तौर पर है। गाड़ी का नंबर भी साफ-साफ दिखाई दे रहा है। अब इस आधार पर सावनेर पुलिस क्या कार्रवाई करेगी, यह देखना पड़ेगा। सावनेर से INBCN NEWS के लिए अरुण महाजन की रिपोर्ट।